अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? वेलकम करते हैं हम आपका SKIE Classes में। बेटे, जैसे आपको पता है आपके एग्जाम्स आने वाले हैं, तो एक परेशानी बच्चों के लिए बोर्ड वालों ने ये डाली है कि Assertion Reason वाले क्वेश्चंस। आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा यार, हम यहां दो टीचर्स अभी हैं स्टूडियो में, तो Assertion Reason या मैं कहूंगा एआर बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं, इसमें बच्चा अटक जाता है। और आमतौर पे बेटा अगर सबसे ज्यादा टाइम जो जिसमें लगता है बच्चे को, तो बेटा यही Assertion Reason वाला क्वेश्चन होता है। तो क्यों ना हम आज आपको समझाएंगे Assertion Reason को कैसे हैंडल करें, कैसे डील करें और इसका जवाब प्रॉपरली किस तरीके से दिया जाता है। ठीक है, आमतौर पे बच्चों को क्वेश्चन समझ में नहीं आता कि Assertion Reason वाला जो है इसको कैसे डील करना है, ऑप्शंस कैसे इसको चूज करने होते हैं। चलो बेटा चलते हैं। तो Assertion Reason में हम आज चाहे कोई क्लास 8th का है, कोई 10th का है, 11th या 10th ये 12th का है, हर एक के लिए बेटा सेम है। हम आपको यहां पे फॉर्मेट समझाएंगे और कुछ क्वेश्चंस मैंने यहां पे लगाए हैं सो that आपको पता चले किस तरीके से आंसर देना है। चलो लेट्स गो बेटा, क्वेश्चन नंबर पहला हर एक बच्चे के लिए जिनको Assertion Reason आते हैं। सुनो, एमसीक्यूज में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वहां पे पहले एक डिटेल लिखी होती है, है ना बेटा, डिटेल लिखी होती है, डिटेल ऐसे कुछ डिटेल लिखी होते हैं। Each question consists of two statements, namely assertion, reason. For selecting the correct answer, use the following code. इस कोड को आपने यूज करना होता है। बहुत ज्यादा सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल। देखो चार ऑप्शन, वहां पे बेटा दो चीजें दी गई होती है, एक स्टेटमेंट दिया गया होता है, एक रीजन दिया गया होता है। आगे हम समझेंगे ना, और बहुत ज्यादा इजी है। लेकिन लास्ट पे वहां पे चार ऑप्शंस दिए गए होते हैं। ये ऑप्शन, ऑप्शन 1, ऐसे ऑप्शन 1, ऑप्शन 2, ऑप्शन 3, ऑप्शन 4। सुनो ऑप्शन, अभी ये जो ये ऑप्शंस वाला केस है अभी यहां पे समझ नहीं आएगा जब तक ना हम कोई क्वेश्चन उठाएंगे। फॉर एग्जांपल बेटा क्वेश्चन है, देखो क्वेश्चन नंबर 1 है, वहां पे असर्शन है और रीजन है। असर्शन का मतलब ये एक स्टेटमेंट है, ये कोई बात है, ये क्या है, कोई बात है। मैंने कोई बात कही, ये हुआ असर्शन। फिर मैं इस बात को किस तरीके से जस्टिफाई करता हूं, मैं इस बात को किस तरीके से जस्टिफाई करता हूं, उस बात को हम बोलते हैं रीजन। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा, मैं गया दिल्ली, मैं गया दिल्ली, ये मैंने जो बात कही ना, मैं दिल्ली गया, ये असर्शन है। क्या है ये? असर्शन है। और फिर मैं दूसरी बात बोल रहा हूं, मैं दिल्ली गया, एरोप्लेन में। तो ये जो मैंने बोला दूसरी बात, मैं दिल्ली गया एरोप्लेन में, ये रीजन है। पहली बात क्या है, मैं दिल्ली गया, ये असर्शन है, और मैं दिल्ली गया एरोप्लेन में, ये रीजन है। या मैं ऐसे भी बोल सकता हूं, देखो ऐसे भी बोल सकता हूं, मैं दिल्ली गया, ये असर्शन है, फिर मैं बोलूंगा मैं खाना खा रहा हूं। अरे यार मैंने पहली बात भी की, दूसरी बात भी की। मैंने पहली बात कही मैं दिल्ली गया, असर्शन है। रीजन मैं बोल रहा हूं किस में गया, वो मुझे, मुझे क्या बोलना था, मैं किस में दिल्ली गया, लेकिन मैं बोल रहा हूं मैं खाना खा रहा हूं। इसका मतलब असर्शन और रीजन को आपस में कोई ताल्लुक नहीं है, या आपस में कोई रिलेशन नहीं है। तो इस असर्शन ये एक स्टेटमेंट होता है, और इस असर्शन वाले स्टेटमेंट को ये रीजन ऐसा जवाब देना चाहिए, ये रीजन इस असर्शन का जस्टिफिकेशन होनी चाहिए, ये इसको सपोर्ट करना चाहिए। क्या करना चाहिए? सपोर्ट। देखो बेटा कैसे, पहला क्वेश्चन है carbon monoxide when inhaled causes death. हां बेटा इतना तो बात आए, हम लेते हैं ऑक्सीजन अंदर, अगर हमने कभी कभार कार्बन मोनोक्साइड लिया, कार्बन मोनोक्साइड एक हार्मफुल लीथल गैस होता है, अगर हमने कभी कार्बन मोनोक्साइड गैस लिया, अगर किसी इंसान ने कार्बन मोनोक्साइड गैस लिया ना, आपको पता है वो बेचारा मर जाता है, 10-15 मिनट के अंदर उसकी डेथ हो जाएगी, क्योंकि वहां पे यानी कि एक खतरनाक सबस्टेंस बनता है। मैंने अभी वो नहीं बोलना है। तो कार्बन मोनोक्साइड जब इंसान लेता है वो मर जाता है, ठीक है, ये ठीक है, फिलहाल मैं इसको ट्रू लिखूंगा फिलहाल, ठीक, ऐसे नहीं करना इसको सॉल्व, पहले समझेगा। रीजन में क्या आंसर होना चाहिए? रीजन में आंसर होना चाहिए कि क्यों कार्बन डाइऑक्साइड से मरता है इंसान, है ना। रीजन का मतलब होता है जस्टिफिकेशन, इसमें जस्टिफाई होना चाहिए आंसर कि क्यों कार्बन डाइऑक्साइड से मरना चाहिए। देखते हैं रीजन क्या बोल रहा है। रीजन बोल रहा है carbon monoxide combines with haemoglobin. हाँ, जब इंसान कार्बन मोनोक्साइड लेता है वो मर जाता है, क्यों? क्योंकि जो ये कार्बन मोनोक्साइड आपने लिया ये आपके हीमोग्लोबिन के साथ मिल जाता है और तब इंसान मरता है। इसका मतलब असर्शन भी ठीक बोल रहा है, रीजन भी ठीक बोल रहा है, बट रीजन बेचारा करेक्टली एक्सप्लेन करता है ए को, रीजन बेचारा बिल्कुल प्रॉपरली सपोर्ट कर रहा है असर्शन को। इसका मतलब मैं क्या, अब मैं सर आंसर क्या लिखूं? बच्चे अटक जाते हैं, बच्चे आमतौर वहां लिखते हैं असर्शन ठीक रीजन ठीक। ओ नहीं बेटा, आंसर आपका यह है, आपको इन चार में से ऑप्शन चूज करना है। पहला क्या है? पहला बोल रहा है both assertion and reason are true, दोनों ठीक है, असर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, हाँ, and reason is a correct explanation of A. Assertion भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, बट जो रीजन है ये असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ये रीजन जो है ये असर्शन को प्रॉपरली एक्सप्लेन करता है। बिल्कुल इसका आंसर यही आएगा, ऑप्शन ए आएगा। क्या आएगा? ऑप्शन ए आएगा।
समझ आ रहा है ना बेटा? सच बताओ, कमेंट में लिख दो यार, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से जितने हम टोटल ट्वेल्व क्वेश्चंस मैंने लगाए हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के, आगे आगे देखते हैं विद मतलब तीन चार क्वेश्चंस के बाद आप ऐसे सॉल्व करोगे चुटकी में। चल देखिए, आप देखो question number two, question number two बेटा ये है केमिस्ट्री का। सो मुझे चाहिए मैं केमिस्ट्री टीचर को बुलाऊं। हाँ शकील सर।
अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स। चलिए आप क्वेश्चन नंबर सेकंड सॉल्व करते हैं from chemistry portion. The question is, इसमें भी दो स्टेटमेंट से, स्टेटमेंट नंबर वन जिसको हम असर्शन के नाम से जानते हैं, what is the statement? Clothes are not washed properly in hard water with soap. Soap जब हम यूज करते हैं हार्ड वाटर में तो कपड़े अच्छे से साफ नहीं होते हैं, क्योंकि सोप हार्ड वाटर के साथ स्कम बनाता है, प्रेसिपिटेट बनाता है, जिस वजह से जो हमारे कपड़े वो अच्छे से साफ नहीं होते हैं। तो इसमें जो एसर्शन ये ठीक नहीं है, दिस इज रॉन्ग। तो इसको हम पहले यहाँ पे फॉल्स लिखते हैं, जैसे आपको दाऊद सर ने बताया, लेकिन ये इसका एक्चुअल आंसर नहीं होता है। आपने इन चार ऑप्शंस में अपना आंसर ढूंढना है। तो सबसे पहले हम इन स्टेटमेंट्स को चेक करेंगे। जो पहला स्टेटमेंट मैंने यहाँ पे देखा तो मुझे लगा कि ये फॉल्स है, तो पहले हम इसमें फॉल्स लिखेंगे, फिर उसके बाद इसका रीजन। जो यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट ये इसको जस्टिफाई करना चाहिए। कभी कभार जो दूसरा स्टेटमेंट ये भी ठीक होता है, लेकिन ये एसर्शन को जस्टिफाई नहीं करता है, तो उस केस में ये दोनों स्टेटमेंट्स ठीक होते हैं। फिर हमने इनमें ऑप्शंस ढूंढने होते हैं। आप क्या करते हो, आप वहां पे इन ऑप्शंस को आप नहीं पढ़ते हो, आप सीधे यहाँ पे फॉल्स लिखते हो, आप यहाँ पे, अ, ट्रू लिखते हो। ऐसा नहीं करना है, आपने पहले इन दो स्टेटमेंट्स को, एसर्शन और रीजन को अच्छे से समझना है। जो यहाँ पे रीजन है, हार्ड वाटर कंटेन्स मिनरल्स। हम जानते हैं हार्ड वाटर के अंदर मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें, अ, क्लोराइड्स प्रेजेंट होते हैं, इसमें सल्फेट्स प्रेजेंट होते हैं ऑफ कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, जिस वजह से जो सोप वो इसके साथ स्कम बनाता है, प्रेसिपिटेट बनाता है, और जो हमारे कपड़े वो अच्छे से साफ नहीं होते हैं। तो ये वाला जो यहाँ पे स्टेटमेंट ये ट्रू है, एक यहाँ पे फॉल्स दूसरा ट्रू। तो एसर्शन हमारा ट्रू, एसर्शन हमारा फॉल्स है और जो हमारा रीजन वो ट्रू है। अब इसमें ढूंढना है both assertion A and reason they are true and reason is the correct explanation of assertion A. This is false, ये नहीं आएगा इसमें, क्योंकि यहाँ पे जो आपका एसर्शन ये फॉल्स है, दूसरा ट्रू है। ये यहाँ पे बता रहा है कि एसर्शन भी ट्रू है और रीजन भी ट्रू है, और जो रीजन वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है एसर्शन का, तो इसका मतलब ये ठीक नहीं है। अब इसका, इसके बाद दूसरा ऑप्शन हम चेक करेंगे, both assertion and reason are true. यहाँ पे एक तो फॉल्स है, दूसरा ट्रू है, तो ये भी नहीं आएगा। फिर इसके बाद number second, number third, assertion is true, यहाँ पे एसर्शन ट्रू, यहाँ तो एसर्शन फॉल्स है तो ये भी नहीं आएगा। अब इसमें जो ऑप्शन डी यहाँ पे बचता है, एसर्शन ए इज फॉल्स, जी हाँ यहाँ पे जो हमारा एसर्शन वो फॉल्स है, एंड रीजन इज ट्रू, जो आपका रीजन ये यहाँ पे ट्रू है। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। आपने ऐसे नहीं लिखना है, यहाँ पे फॉल्स यहाँ पे ट्रू नहीं लिखना है, आपने इन चार ऑप्शंस में अपना जो सही आंसर वो चूज करना है। फिर इसके बाद question number next, ये फिर से मैं एक बार फिर दाऊद सर को यहाँ पे बुलाना चाहूँगा।
चलो बेटा देखिए तीसरा क्या है, तीसरा है question number 3, appendix is a vestigial organ. Do you know vestigial organ किसको बोलते हैं? ऐसा ऑर्गन जो काम नहीं करता है, जिसको पहले जमाने में काम था, राइट नाउ उसका काम नहीं है। ये ठीक है, appendix is a vestigial organ in human body, इंसानों में अपेंडिक्स वेस्टिजियल ऑर्गन है। यार ये तो बिल्कुल सही बोल रहा है। हाँ, क्यों है वेस्टिजियल ऑर्गन? अब यही तो रीजन में ऐसा ही लिखा होना चाहिए। देखता है रीजन क्या लिखता है, रीजन लिखता है it does not participate in digestion, ये डाइजेशन नहीं करता है इसलिए ये बिना काम के हैं, ये डाइजेशन नहीं करता है तो इसलिए कोई काम नहीं करता है, मींस के डाइजेशन नहीं करता है इसलिए इसको वेस्टिजियल कहा जाता है। ये भी ठीक है यार, ये डाइजेशन नहीं करता है इसलिए फंक्शनलेस है, तो दोनों सही है, ए भी सही है यानी कि रीजन भी सही है, बट रीजन एसर्शन को सपोर्ट कर रहा है। Appendix is a vestigial organ in human body, appendix is functionless organ है ह्यूमन बॉडी में। क्यों? क्योंकि रीजन बोल रहा है कि इसलिए है क्योंकि ये काम नहीं कर, ये डाइजेशन नहीं करता है। इसका मतलब एसर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, बट रीजन एसर्शन को सपोर्ट कर रहा है। क्या है? सपोर्ट कर रहा है। तो इसका क्या आंसर आएगा? Both assertion and reason are true, ठीक है, दोनों सही है। And reason is a correct explanation of A, but reason जो है ये असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, इसका बेटा ऑप्शन ए आएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। ओ yes, the blood is red due to the presence of haemoglobin. हमारा खून लाल है, क्यों? लाल किला लाल है इसलिए हमारा खून लाल है, बिकॉज उसमें एक पिगमेंट होता है जिसको हम हीमोग्लोबिन बोलते हैं हमारी आरबीसी सेल के अंदर। या हमारा ब्लड इसलिए रेड है बिकॉज हमारे ब्लड में एक कलर होता है जिसको हम हीमोग्लोबिन बोलते हैं। यार ये तो 105% सही बोल रहा है, ये तो ठीक है, बिल्कुल सही है। क्यों है? देखो देखो ये क्या बोल रहा है, the blood is red due to the presence of haemoglobin. हमारा खून रेड है क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन है। अरे रीजन क्या बोल रहा है? रीजन बोल रहा है haemoglobin is a red pigment. Haemoglobin, देखो जबरदस्त सवाल है, the blood is red due to the presence of haemoglobin. हमारा खून रेड है क्योंकि हमारे खून में हीमोग्लोबिन है। रीजन बोलना चाहिए हीमोग्लोबिन में ऐसी क्या प्रॉपर्टी है। रीजन बोल रहा है हीमोग्लोबिन में क्या प्रॉपर्टी है, haemoglobin is a red, red pigment, ये पिगमेंट है। इसका मतलब एसर्शन भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, बट रीजन एसर्शन को सपोर्ट कर रहा है, जस्टिफाई कर रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है प्रॉपर्ली, तो इसका ऑप्शन फिर से ए आएगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। रेन, ओ रेनबो तो यार हमारा काम ही नहीं है, ये फिजिक्स वालों का है। ठीक है सर लीजिए।
So my dear students, next question is uh, from your physics portion. यहाँ पे भी दो स्टेटमेंट से एक असर्शन और दूसरा रीजन। सबसे पहले असर्शन पढ़ते हैं। A rainbow forms in the sky only after rains. जो रेनबो ये हमेशा बनती है जब बारिश पड़ती है और जब धूप भी होती है। जब बारिश खत्म होती है, एयर के अंदर जब वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट रहते हैं, मॉइस्चर प्रेजेंट रहता है, उस वक्त जब धूप निकलती है तो उस वक्त रेनबो बनती है। तो ये स्टेटमेंट ठीक है, a rainbow forms in the sky only after rains. तो अगर रेन नहीं होगी रेनबो नहीं बनेगी, इसका मतलब ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू है। फिर इसके बाद इसका reason, water drops suspended in the air break up sun's rays into the seven colours. कैसे रेनबो बनती है? जब रेन पड़ती है, रेन के बाद एयर के अंदर वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट होते हैं, वो वाटर ड्रॉपलेट्स क्या एक्ट करते हैं? They act as tiny prisms. जब उन पे लाइट पड़ती है तो ये टाइनी प्रिज्म्स क्या करते हैं? ये वाटर ड्रॉपलेट्स उस व्हाइट लाइट को स्प्लिट करते हैं into seven colours, which is called is dispersion of the light. उस फिनोमिनन को हम डिस्पर्शन ऑफ द लाइट कहते हैं। तो यहाँ पे इसका जो रीजन ये भी ट्रू है और ये स्टेटमेंट इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई कर रहा है। इसका मतलब आपका असर्शन भी ठीक है और आपका रीजन भी ठीक है और reason is the correct explanation of your assertion. तो यहाँ पे आप ऑप्शन ढूंढते हैं, both assertion A and reason are true and reason is a correct explanation of assertion A. Hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये भी फिजिक्स पोर्शन से है, इसमें भी दो स्टेटमेंट्स ऐसे ही। यहाँ पे हमने क्या करना है, पहले असर्शन को पढ़ते हैं। Hypermetropia is the defect of eye in which only farther objects are seen. अगर आपने डिफेक्ट्स ऑफ विजन पढ़े होंगे, उसमें बहुत सारे डिफेक्ट्स आपने डिस्कस किए होंगे, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया, कैटरेक्ट या एस्टिग्मेटिज्म, ऐसे बहुत सारे आंखों के डिफेक्ट्स हमने पढ़े हैं। यहाँ पे जो ये पहला स्टेटमेंट असर्शन की फॉर्म में, ये रिलेटेड टू हाइपरमेट्रोपिया। यहाँ पे एक पेशेंट को दूर के ऑब्जेक्ट्स अच्छे से दिखाई देते हैं, जो नजदीक के ऑब्जेक्ट्स उसको अच्छे से दिखाई नहीं देते हैं। यहाँ पे अगर हम देखेंगे जो इमेज वो रेटिना के पीछे बनती है, क्योंकि जो आई का आई के अंदर जो लेंस होता है उसका पावर कम होता है, कम पावर होने की वजह से जो इमेज बनती है रेटिना के पीछे बनती है। तभी एक जो एक पेशेंट को दूर के ऑब्जेक्ट्स दिखाई नहीं दे, सॉरी दूर के ऑब्जेक्ट्स उसको दिखाई देते हैं और नजदीक के ऑब्जेक्ट्स उसको दिखाई नहीं देते हैं। तो यहाँ पे hypermetropia is the defect of eye in which only farther objects are seen, इसको नजदीक के ऑब्जेक्ट्स दिखाई नहीं देते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पे जो असर्शन ये ट्रू है। फिर इसके बाद hypermetropia is corrected by using diverging lens. देखिए बेटा यहाँ पे जो इमेज बनती है वो शीशे के पीछे बनती है, क्योंकि जो आई लेंस का पावर वो कम होता है, कम पावर की वजह से इमेज रेटिना के पीछे बनती है। तो हमें ऐसा लेंस चाहिए जो उन लाइट रेज को या जो आई के लेंस का पावर थोड़ा इंक्रीज करे। अब आई के लेंस का पावर किस वजह से इंक्रीज होगा? जब हम convex lens, I mean to से जब हम कन्वर्जिंग लेंस का इस्तेमाल करेंगे। अगर हम कन्वर्जिंग लेंस का इस्तेमाल करेंगे तभी ये डिफेक्ट, अ, ठीक होगा। तो यहाँ पे हमने क्या लिखा है, hypermetropia is corrected by using diverging lens. अब यहाँ पे हमने लिखा है, यहाँ पे हमने कन्वर्जिंग लेंस नहीं लिखा है, हमने यहाँ पे डाइवर्जिंग लेंस लिखा है, जिसको हम कनकेव लेंस कहते हैं। मगर हम जानते हैं जो हाइपरमेट्रोपिया डिफेक्ट है, it is only corrected by using which lens, by using concave lens, by using sorry convex lens. इसको हम सिर्फ ठीक कर सकते हैं किस लेंस से, कन्वेक्स लेंस से। तो यहां पे हमने डाइवर्जिंग लेंस, यहां पे हमने कनकेव लेंस लिखा है। ये स्टेटमेंट ठीक है, लेकिन ये इसका जो रीजन ये गलत है, ये फॉल्स है। तो यहां पे आप ऑप्शंस ढूंढेंगे, कौन सा ऑप्शन इसमें, अ, या ये जो इसको सूट कर रहा है। अ, पहला, both assertion A and reason are, uh, true and reason is the correct explanation of assertion A, तो ये तो ठीक नहीं है। Both assertion A and, uh, reason are, uh, true but R is not the correct explanation of, uh, A. यहाँ पे option number C, assertion A is true, वहां तो ट्रू है, ठीक है, and, uh, the reason is false. जो आपका रीजन था यहाँ पे वो आपने बताया, बताया। जो हाइपरमेट्रोपिया इसको हम ठीक करते हैं by using which lens, concave. तो यहाँ पे हमने क्या लिखा था, uh, it is used, it is corrected by using this lens called as convex lens, मगर आपने यहाँ पे लिखा है डाइवर्जिंग लेंस, जिसको हम कनकेव लेंस के नाम से जानते हैं। तो आपका जो रीजन वो फॉल्स है। तो इसमें जो सही ऑप्शन आएगी that will be assertion A is true and reason is false. Next question Dawood sir.
देखो बेटा क्या है नेक्स्ट, क्या है पढ़िए आप, क्वेश्चन नंबर 7 है। असर्शन बोल रहा है, मतलब ये बंदा बोल रहा है assertion, respiration is a biochemical process opposite to photosynthesis. बिल्कुल बेटा, रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन यूज किया जाता है, फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन, रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन यूज किया जाता है, फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन बनता है, इसमें इस्तेमाल होता है, यानी कि इस्तेमाल हो जाता है और इसमें बन के बाहर निकाला, निकाला जाता है। तो बिल्कुल अपोजिट अपोजिट प्रोसेस है, बिल्कुल असर्शन ठीक बोल रहा है, ये ए वाला बोल रहा है यार, यानी कि respiration is a biochemical process opposite to photosynthesis, यानी कि ये सही बोल रहा है, ये बंदा सही है यार, ये ट्रू बोल रहा है, ठीक है। बट ये रीजन क्या बोल रहा है, रीजन बोल रहा है देखो क्यों है अपोजिट, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस आपस में अपोजिट अपोजिट क्यों है, रीजन में वही लिखा होना चाहिए, रीजन वही बात करना चाहिए, ए आर तू वही काम करना चाहिए, तू वही बात बोलना चाहिए जो ये बोल रहा है, मतलब इसको सपोर्ट करना चाहिए। रीजन क्या बोल रहा है, energy is released during respiration. हाँ यानी कि क्या है, एनर्जी इस्तेमाल होती है कब, रेस्पिरेशन के दौरान। सुनो ये बोल रहा है respiration is a biochemical process opposite to photosynthesis, और रेस्पिरेशन इस फोटोसिंथेसिस का अपोजिट है, ये बिल्कुल ठीक है।
बट रीजन बोलना चाहिए क्यों है, यानी कि रीजन बोलना चाहिए क्यों रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस अपोजिट अपोजिट है। बट रीजन क्या बोल रहा है? रीजन बोल रहा है energy is release during respiration, यानी कि रेस्पिरेशन के दौरान एनर्जी बाहर निकल। ठीक तो बोल रहा है बट जस्टिफाई नहीं कर रहा है। ये बोल रहा है, ठीक बोल रहा है, जस्टिफाई नहीं कर रहा है। समझ आ रहा है ना? या ऐसी बात है जैसे मैंने पहले कही, मैं अभी खाना खा रहा हूं, परसों मैं दिल्ली गया था, ठीक है, मैं बोल रहा हूं एक बंदे को मैं दिल्ली गया, दूसरी बात मैं बोल रहा हूं मैं खाना खा रहा हूं, दोनों बातें सही है लेकिन आपस में जोड़ नहीं है। सेम, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन आपस में जोड़ नहीं है, तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, आपस में जोड़ नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन आएगा? ये भी नहीं आएगा। अच्छा, ये both assertion and reason are true but R is not the correct explanation of A. Very good, इसका ये आएगा, ये ए भी सही है, आर भी सही है, बट आर ए की करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। समझ आ रहे हैं ना आपको कैसे? आपको एग्जाम में सिर्फ ये सारा नहीं लिखना है, आपको फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 7 वहां होगा, आपको यही लिखना है, बी सीधे लिखना है, यही लिखना है, बस, ज्यादा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, हाँ असर्शन बोल रहे हैं, ये ए बोल रहा है, in plants there is no need of specialized respiratory organs. यार आपको पता है <clears throat> प्लांट्स में कोई लंग्स नहीं होते, कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं होता है। सही बोल रहा है, सही, ये ये बिल्कुल सही है, ये सही बोल रहा है। प्लांट्स में कोई रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, मतलब है लंग्स नोज वगैरह नहीं, ये सही बोल रहा है। क्यों नहीं है, उनको क्यों जरूरत नहीं पड़ती है, वो रीजन में लिखा होना चाहिए, पर देखते हैं रीजन क्या बोल रहा है। रीजन बोल रहा है प्लांट्स डू डू नॉट, ये plants do not have great demand of gaseous exchange. हाँ, असर्शन बोल रहा है प्लांट्स के पास कोई स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है। रीजन बोल रहा है इसीलिए इसीलिए उनके पास स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, क्योंकि प्लांट्स को ज्यादा क्या, प्लांट्स को ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड नहीं होती है, उनको ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड नहीं होती है, दैट्स वाई उनको रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है। ये यार सही बोल रहा है और ये इसको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। ए समझो आप प्लांट, प्लांट बोल रहा है मेरे पास कोई स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, रीजन बोल रहा है इसको, इसीलिए आपको यानी कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं चाहिए बिकॉज आपको ज्यादा जरूरत नहीं है। ये एक दूसरे को सपोर्ट कर रहा है, इसका ऑप्शन पहला आएगा, आएगा ना। क्वेश्चन नंबर 9, बस एंडिंग चल रही है बेटा, मेरा ही है, हाँ मेरा मतलब बायोलॉजी का है। Wall of intestine has numerous villi, पता है हमें ये बेटा विल, ये इंटेस्टाइन होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, इसमें फिंगर लाइक ऐसे प्रोजेक्शंस होते हैं, होते हैं ना, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस ऐसे होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, विलाई। अच्छा विलाई का क्या काम है? विलाई का बेटा काम ये होता है, इनको हम विलाई बोलते हैं, V I L L I villi. Villi का काम होता है सरफेस एरिया बढ़ाना, so that so that so that food को ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्ब किया जाए, न कि डाइजेस्ट किया जाए, फूड को ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्ब किया जाए। देखते हैं, wall of intestine has numerous villi, small intestine के अंदर बहुत सारे विलाई होते हैं, ये बिल्कुल 150% सही बोल रहा है, सही है, होते हैं, बट क्यों होते हैं वो रीजन में लिखा होना चाहिए।
These villi increase the surface area for digestion. यही तो इश्यू है, यही तो इश्यू है। ये बोल रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन, देखो असर्शन बोल रहा है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर बहुत सारे ये विलाई होते हैं, सही है। क्यों होते हैं? रीजन में लिखा होना चाहिए। रीजन बोल रहा है इसलिए विलाई होता है because villi surface area बढ़ाते हैं डाइजेशन के लिए। मैंने पहले ही बोला विलाई होते हैं सरफेस एरिया बढ़ाते हैं फूड को एब्जॉर्ब करने के लिए, नहीं कि फूड को डाइजेशन के लिए। अरे यार यहां कहां डाइजेशन होती है? डाइजेशन तो स्टोमक ड्यूडिनम में होती है, यहां कहां होती है? इसका मतलब ये गलत बोल रहा है, यहां एब्जॉर्प्शन होना चाहिए, यहां डाइजेशन है। तो बेटा ये क्या है? ये फॉल्स है। असर्शन ठीक है, रीजन फॉल्स है। तो कौन सा आएगा? इसका आएगा ए इज ट्रू, हाँ इसका ये आएगा option C, assertion is true and reason is false. Assertion सही बोल रहा है, रीजन इसको गलत बोल रहा है। समझ आ रहा है ना? ये सही है, ये गलत है। ये देखो ना कैसे देख रहा है और हंस रहा है ना आपका। चल क्वेश्चन नंबर टेन, ये केमिस्ट्री का, हाँ मुझे यार मैं ना इंसाफी करूंगा इसके साथ, ठीक है। शकील सर है यहाँ, वही
<clears throat> Question number 10 from your chemistry portion. The question is assertion, uh, carbon is the only element that can form large number of compounds. हमने कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स के चैप्टर में एक टॉपिक uh, पढ़ा होगा, versatile nature of carbon. Carbon की प्रेजेंस ऑलमोस्ट हर एक जगह पे, that very much nature of carbon is called is versatile nature of carbon. अब कार्बन को कौन सी चीज वर्सटाइल बनाती है? बहुत सारे रीजंस इसके पीछे। तो जो पहला स्टेटमेंट है, असर्शन जिसको हम बोलते हैं, carbon is the only element, ये सही है, that can form large number of compound. सबसे ज्यादा जो कंपाउंड्स आपको किसके मिलेंगे? कार्बन के ही मिलेंगे। अब इसके पीछे कोई रीजन तो होगा, रीजन क्या है चलिए देखते हैं। कार्बन इज टेट्रावेलेंट, इसके पीछे चार रीजन है। एक टेट्रावेलेंसी, इसके ऊपर चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल, अवेलेबल रहते हैं फॉर बॉन्ड फॉर्मेशन। दूसरे एटम्स के साथ ये बॉन्ड बनाता है, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, जिससे हमें बहुत सारे कंपाउंड्स कार्बन के मिलते हैं। Tendency to form multiple bond, ये कभी कार्बन के साथ सिंगल, डबल, कभी ट्रिपल भी बनाता है, कभी डिफरेंट एटम्स के साथ भी सिंगल, डबल, ट्रिपल बॉन्ड बनाता है। तो ऐसे हमें बहुत सारे कंपाउंड्स मिलते हैं, तो उसी को हम वर्सटाइल नेचर कहते हैं। या इसमें एक और प्रॉपर्टी पाई जाती है, that is called as catenation. तो जो पहला स्टेटमेंट है ये है कार्बन के वर्सटाइल नेचर का, carbon is the only element that can form large number of compounds, बिल्कुल सही, ये भी हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। अब इसका रीजन क्या है वो चेक करते हैं। कार्बन इज टेट्रावेलेंट, वो अभी मैं आपको बता रहा था, and it shows the property of the catenation. Due to the tetravalency and catenation property carbon ये इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है, तो ये भी ट्रू है और इसका जो रीजन वो भी ट्रू है और रीजन इसको जस्टिफाई करता है। तो इसका मतलब इसका जो सही ऑप्शन आएगा that will be option number first. Both assertion and reason both are true and reason is the correct explanation of assertion. Hope आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से समझ आया होगा और जो भी क्वेश्चंस आपको आ, आने वाले एग्जाम में आपको related to these assertion and reason based questions जो आपको मिलेंगे वहां पे, ये आपको अच्छे से करने आएंगे। अब इसके बाद एक और क्वेश्चन है, ये दाऊद सर का है। हाँ,
मेरा नहीं है सर, ये बायोलॉजी का है, ठीक है। चलिए बेटा देखो, बस लास्ट दो क्वेश्चंस हैं। इन चीजों को बेटा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। किसी को आपकी वजह से फायदा पहुंचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है ना, मफहूम है कि आप में बेहतरीन शख्स वो है जिसके पास कुछ इल्म है, मफहूम है हदीस का, आपके पास, आप में बेहतरीन शख्स वो है जिसके पास इल्म है और वो दूसरों तक पहुंचाए। यार अगर आपको पता चला assertion reason कैसे करते हैं, बहुत सारे दोस्त ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगी। सो शेयरिंग इज केयरिंग। आप लाइक करिए नहीं करिए, आई डोंट केयर, हाँ, हमें वो नहीं चाहिए, हमें चाहिए आपकी प्रोग्रेस, आपका रिजल्ट, आपका फ्यूचर हमें चाहिए इंशाल्लाह, ठीक है। चल बेटा सुन, question number 11, The main ex the main the main the main the main the main organ of human excretory system is kidney. Excretion कहाँ होती है? सारा का सारा वेस्ट हमारी बॉडी में जो है वो किडनी से बाहर निकाला जाता है। 150% ये ठीक बोल रहा है, but what about reason? Reason ऐसा होना चाहिए जो इस असर्शन को सपोर्ट करे, जस्टिफाई करे। रीजन क्या बोल रहा है? रीजन में ऐसा लिखा होना चाहिए कि क्यों किडनी सारा का सारा वेस्ट बाहर निकालती है। रीजन क्या बोलती है? Kidneys perform the function of removing extra marks नहीं है, extra waste, sorry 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 sorry, extra wastes and nitrogenous wastes from the body. Assertion बोल रहा है किडनी मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। रीजन बोल रहा है हाँ हाँ किडनी इसलिए, यानी कि असर्शन बोल रहा है, असर्शन समझो ये किडनी, ये बोल रहा है यार मैं तो ये असर्शन बोल रहा है किडनी मेन ऑर्गन है, यानी इसका वेस्ट बाहर निकालने का। रीजन बोल रहे हैं हाँ तुझे पता है तू क्यों है मेन ऑर्गन, बिकॉज तू वेस्टेज को भी बाहर निकालता है, नाइट्रोजन वेस्टेज को भी और बाकी एक्स्ट्रा वेस्टेज को भी बाहर निकालता है। समझ आया ना? इसलिए बेटा ये क्या है इसका, ये इसका यानी कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। ये भी ठीक है, रीजन भी ठीक है, बट इसको जस्टिफाई कर रहा है, तो इसको ऑप्शन पहला आएगा, option A. Both assertion and reason are true but R is the correct explanation of A. ठीक है बेटा, चल इसके बाद देखो लाइट का क्या होगा, एक सेकंड बेटा, एक सेकंड, एक सेकंड बेटा, एक सेकंड। चल चल चल, लास्ट वाला क्वेश्चन है, लास्ट है बेटा, दैट इज क्वेश्चन नंबर 12। हाँ अब है testes lie in penis outside. अरे ये यार ये तो बायोलॉजी को तमाचा मारा है। आपको बताएं ये है सरोटम, जिसको आप सिक्रोटम बोलते हैं, ठीक है। सिक्रोटम के अंदर दो टेस्टीज रहते हैं, है ना, गोनेड्स, मेल गोनेड्स, दो टेस्टीज। बट ये बोल रहा है टेस्टीज लाई इन पिनस, गलत है यार। ये है पिन्स, पिनस में कहां टेस्टीज होते हैं, ये तो बिल्कुल फॉल्स है, ठीक है, ये तो बिल्कुल गलत है। अब रीजन क्या बोल रहा है, स्पर्म, अरे जब असर्शन ही गलत है, रीजन क्या है इसको सपोर्ट करेगा, ठीक है। रीजन बोल रहा है sperms require the temperature lower than the body temperature for their development. ये तो सही बोल रहा है यार, मैं तो इसको पता नहीं क्या समझता था, ये तो राम निकला। मैं बोल रहा था टेस्टीज जो है ना, ये बोल रहा है यहां पे असर्शन बोल रहा है टेस्टीज होते हैं पेनिस में, बिल्कुल गलत है। बट रीजन बोल रहा है कि जो स्पर्म्स होती हैं, स्पर्म्स को बनने के लिए और मैच्योर होने के लिए बॉडी से टेम्परेचर कम चाहिए, ये तो हम सबों को पता है। रीजन तो सही बोल रहा है, रीजन तो ठीक है, असर्शन गलत है, रीजन सही है। तो कौन सा ऑप्शन चूज करोगे? कमेंट में जल्दी लिख दो ना यार, कौन सा ऑप्शन चूज करोगे? पहला नहीं, दूसरा, दूसरा क्या बोल रहा है, both assertion and reason are true, नहीं नहीं नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। फिर assertion is true and reason is false, अरे यार असर्शन गलत है, रीजन ठीक है, ये भी नहीं आएगा। फिर कौन सा आएगा? चौथा, चौथा क्या है? असर्शन इज फॉल्स, बिल्कुल ये गलत है, and reason is true, reason ठीक है। आई होप बेटा आपको ये असर्शन एंड रीजन, जिनको हम ए आर बेस्ड क्वेश्चंस बोलते हैं, आपको समझ आया होगा, क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो कमेंट में एक बार ही लिख दो यस ये क्लियर हो गया हमारा, ठीक है। और मैंने फिर से बोल रहा हूं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो जो एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं, सो that उनको बेचारों को भी पता चले। चले बेटा, आपको और कुछ आपके एग्जाम्स के लिए कोई मटेरियल, कोई भी वीडियो चाहिए, हमें कमेंट में लिख दो, हम आपके लिए हाजिर हैं। We are always at your disposal. चले, अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम, बाय।